हे ना रहे यह आपने क्या किया क्यों किया करना आपका सुन्दर मुख्रा तीन तीन बार देखकर हम लोग तो धन्य हो गए मैं देख रहा हूं मेरी एकलोती पुत्री के ज्वयमबर में भाग लेने के लिए मानाव दानाव देव यक्ष गंदर्वई नहीं है मानाराज भी पना रहे हैं हुआ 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 ह हुआ हाँ कि कमल नहीं देवाशी आ रहे हैं जो आला मुखी भटने ही वाला है बहुत क्रोधित दिखाई दे रहे हैं यह आपने अच्छा नहीं किया लक्षमी नारायन मेरी जग हसाई करवा कर आपने अच्छा नहीं किया मैं आपको शाप दे रहा हूँ कि आप मानव योली में जन लेंगे अपनी प्रियत्मा जीवन संगिनी के वियोग को जहिलेंगे और मुझे जो रूप देकर आपने मेरी जग हसाई करवाई है उसी रूप को रखने वाले लोगों से आपको सहयोग और सहायता की भीक मांगनी होगी हे लक्षमी नाराएं मुझे आज बहुत दुख है मेरे मन में अत्यंत पीड़ा है यदि आपको स्वेंग विश्व मोहनी से विवाह करना था तो आपने मुझे प्रोथसाही थी क्यों किया मुझे स्वेंवर में भाग लेने के लिए उक्साया ही क्यों मैंने तो आप से अपना कल्यां करने की विंती की थी आपने मुझे उपहास का पात्र बना दिया माते माते आप कुछ कह क्यों नहीं रही है अपने पुत्र के अपमान पर आप कुछ बोल क्यों नहीं रही है माते एक कमलनायन देवर्शे के प्रष्णों का उत्तर दीजिए मुझे इनका दुक देखा नहीं जाता यह मुझे अत्यान तप्रीय है देवर्शे आपने दो प्रश्णों का उत्तर चाहा है पहला ये की मैंने आपको विष्व मोहिनी के स्वैंवर में भाग लेने के लिए और मुझे अपने दो प्रश्णों का उत्तर यहीं और अभी चाहिए देवर्शी जहां तक आपको स्वयमवर में भाग लेने के लिए प्रोचसाहित करने का संबंध है तो मैं आप पर यह सत्य प्रकट करना चाहता था देवर्शी कि आपके उस घोशना के उपरांध भी कि आ आप काम को जीत नहीं पाएं देवर्शी यदि आपने काम को जीत लिया होता तो विश्व मोहिनी को देखने के उपरांथ आप उस पर आसकत नहुए होते अपना आपानक हो बैठते हैं है देवर्शी दर्ती पर जो कुछ हुआ वो तो केवल मेरी लीला थी सरवत्र माया का खेल था लीला थी खेल था माया थी मैं समझा नहीं नाराया हाँ देवर्शी वेद्वति आपके नारायन की भक्त थी इन्हें पाना चाहती थी परंतु रावन की दुष्चता के कारण उसकी जीवन का अंत हुआ तब उसने विश्व मोहिनी बनकर अपने आराति विश्म को पान लिया हाँ देवर्शी देवर्शी नीचे देखिए जहां आपको शील नगरी दिखाई दी थी राजा शील का भवन दिखाई दिया था विश्व मोहिनी का स्वयम्वर मंडब दिखाई दे रहा था अब वहां क्या है किन्तु हे लक्ष्मी नाराय मुझे वाना रूप देकर मेरा उपहास करने की क्या वश्यक्ता थी देवर्शी मैं तो केवल आपको ये बताना चाहता था कि जब किसी व्यक्ति के मन में एहंकार डेरा जमा लेता है तो उसका अच्छा भला रूप भी बिगड़ जाता है देवर्शी, जब एहंकारी व्यक्ति एहंकार के मद में चूर, सिर उठाए और छाती भुला कर चलने लगता है तो ये भूल जाता है कि उसकी उस चाल और मुद्रा को देखकर वो दिमान व्यक्तियों को हसी आती है देवर्शी, जिस प्रकार दिये की लौ अपनी ही बाती को धीरे धीरे जला कर राक करती है उसी प्रकार रिशी का अहंकार उसके तेज और तब का नाश करता है हे ब्रह्मा पुत्र, मैं आपके तेज और तब को अहंकार की अगनी से बचाना चाहता था वो आपका उभास नहीं था देवर्शी, मैं जानता हूँ कि आपके मन से अब अहंकार निकल चुका है मुझे ख्षमा कर दीजे लक्षमी नारा, मुझे ख्षमा कर दीजे, मुझे ख्षमा कर दीजे पर, ये तो बहुत बुरा हुआ देवर्शी, क्या बुरा हुआ? माते, मैंने अपनी उपहास के आवेश में आकर, नारायन को मानव योनी में जन लेने, पत्नी के वियोग को झेलने, और वानरों से सहायता लेने का शाप दे दिया अब मैं क्या करूँ? अब मैं क्या करूँ ना रहे? देवर्शी, आपका ये शाप से राखों पर और आपके इस शाप का एक अंश तो अतिशीग्र रंग लाएगा रावन के अत्याचार बढ़ते जा रहे हैं मानवता करा रही है देवर्शी और मानवता की करा को मैं अंसुना नहीं कर सकता और देवर्शी, ये भी तो संभव है कि आपके इस शाप में भी मानव कल्यान का महान उद्देश नहित हो? देवर्शी के शाप से मैं भी तो मुक्त नहीं हूँ कमल्ययन महादेवी हम दोनों को धर्ती पर जाना होगा देवर्शी के शाप के कारण मुझे रघुकुल जाना होगा और आपका भी मिथिला नगरी में जाना निश्चित है महादेवी आप महाराज सीर्द्वज के घर जन लेंगी महाराज सीर्द्वज के घर? कौन महाराज सीर्द्वज कमल्ययन? महादेवी मिथिला के नरेश राजा जनक का वस्तविक नाम है सीर्द्वज उनके वन्ष के हर राजा को विदेह या जनक कहकर पुकारा जाता है क्योंकि उनका आधिपुरुष एक मृतक की देह से जन्मा था मृतक की देह से? ऐसे विजित्र बात कहकर आपने मेरी उत्सपता बढ़ा दी है फला मृतक की देह से कोई जीवित कैसे जन्म ले सकता है महादेवी, अच्छा होगा कि जिस वंच में आप जन्म लेने वाली हैं उसके विशह में सब कुछ जान ले मैं चानने के लिए उतावी हो रही हूं कमल ले बहुत पहले एक राजा निमी हुआ करते थे जो बहुत ज्यानी, विद्वान और प्रतापी थे एक बार उन्होंने राजसु ये यग्य करने का निरणे लिया महादेवी और उन्होंने अपने कुल गुरूर हिशी वशिष्ट को पौरोहित्य के लिए आमंत्रित किया प्रणाम रिशीवर महाराज निमी पदा रहे हैं मैं उन्हें भीतर लियाओं नहीं मैं स्वयमून का स्वागत करूँगा आपका स्वागत है महाराज निमी प्रणाम गुरुदेव आईश्मान भाव कहिए कैसे कश्ट किया मैं आपको आमंत्रित करने आया हूं गुरुदेव मैं राज सो यग्य कराना चाहता हूं और चाहता हूं ये यग्य आपके पवित्र हातों से संपन्न हो मैं आपका यग्य संपन कराके अत्यंत प्रसंद होता राजन परन तो क्या करूँ अभी कुछी समय पूर इंद्र ने मुझे अपने यहां यग्य कराने के लिए आमंत्रित किया और मैंने उनका निमंत्रन सुईकार भी कर लिया अब तो इंद्र का यग्य संपन कराने के पश्चा थी मैं आपका यग्य करा सकता हूं मैं बड़ी आशा लेकर आपके पास आये था आपको निराश करते हूं मुझे बड़ा दुख हो रहा है राजन परन तु क्या करूं विवश्चता है हाँ इंद्र का यग्य संपन कराने के पश्चार मैं आपका यग्य आवश्य करूंगा आश्मानबाव क्या करूं गुरुदेव को लोटने में नजाने कितना समय लगे यग्य कर निश्य कर चुका हूं रिशी गौतम के पास जाकर विनती करता हूं वे अवश्य मेरा निमंत्रन स्विकार कर लेंगे अच्छा होता कि चलते चलते रिशी वशिष्ट्रे कह देता कि मैं रिशी गौतम से यग्य करवा लूंगा प्रणाम रिशी देव मैं मितला नरेश महराज निमी हूं रिशिवर तेजस्वी भवा है महराज आपको कौन नहीं जानता किन्तों आपको अपने आश्रम में देखकर हमें आश्री आवश्य हो रहा है आपको कश्ट देने आया हूं आपका स्वागत है कहीये कैसा कश्ट है पुजनी रिशी वर मैंने अपनी राजी में यग्य कराने का निष्चा किया है में रिच्छ है कि ये यज्यय आप स्वयम्संपन करें मैं आपको निमंतरन देने आया हूं मेरा निमंत्रन स्विकार करके मुझे किर्दार्थ करें आपके अनुकंपा होगी मुझे आपका निमंत्रन स्विकार है आपका यग्य मैं अवश्य संपन करूगा प्रणावरी शिवर ओम्भूर्भुवा स्वाह तक्सवितुल्वरेड्यम भर्गो देवस्यधी महिं धियोयोना प्रचोदया स्वाह ओम्भूर्भुवा स्वाह तक्सवितुल्वरेड्यम भर्गो देवस्यधी महिं धियोयोना प्रचोदया स्वाह ओम्भूर्भुवा स्वाह तक्सवितुल्वरेड्यम भर्गो देवस्यधी महिं धियोयोना प्रचोदया स्वाह स्वाह ओम्भूर्भुवा स्वाह तक्सवितुल्वरेड्यम भर्गो देवस्यधी महिं धियोयोना प्रचोदया स्वाह स्वाह ओम्भूर्भुवा स्वाह तक्सवितुल्वरेड्यम भर्गो देवस्यधी महिं धियोयोना प्रचोदया स्वाह स्वाह हे राजन आपका यक्य संपन हुआ बधाए हो आए रिशिवर आए हे रिशिवर मेरा यक्य संपन करवा के मेरा पुरोहिद बनकर आपने मुझ पर जो अपकार किया है उसे मैं सदैव स्मरुन रखूंगा इसमें उपकार के सादेव राज यक्य करना और करवाना तो हमारा धर्म है करतव्य है आपके निमंत्रण पर यक्य करवा कर और उसे संपन करवा कर मुझे अधिन्त प्रसंद आउए परंत पित्वी पर महराज निमे मेरी प्रतिक्षा कर रही होंगे उन्होंने भी मुझे यग्य के लिए आमंत्रित किया है वहां पर भी मुझे यग्य संपन कराना है मुझे विदादी एक बार पुने आपका कोटी कोटी धन्यवाद रिशिवर यशा सुईभाव कल्यान मस्तु प्रणाम रिशिवर महराज को हमारे आने की सूचना दे रिशिवर की जय हो महराज निम्यमी ठक कर विश्वाम कर रहे है महराज से कहो कि यग्य का मुhrत संध्या से पूर्व का है यदु विलम किया तो मुhrत निकल जाएगा यग्य पर रिशिवर महराज तो अभी यग्य सही लोटे हैं कैसा यग्य यग्य तो मैं करवाने वाला था मैं उनसे कहकर गया था कि यग्य मैं करवां क्वा रिशिवर आप आ नहीं सके इसलिए रिशिवर गौतम नहीं यग्य संपन किया क्या उन्होंने यग्य और महराज ने उचित नहीं समझा कि मुझे सूचित करते कि उन्होंने रिश्य कौतम से यग्य कराने का निश्य किया है इस कार्थ यह हुआ कि उन्होंने अपना गुरु बदल लिया है इस का अर्थ यह हुआ कि अब उन्हें मेरी आवशक्ता नहीं है यह मेरा गोर अपमान है जाओ जाकर अपने महाराज से कह दो कि आज के यक्यका उन्हें कोई फल नहीं मिलेगा और मैं तक मैं वशिष्ट अब व्याज संजा से पूर्वी उनकी आत्मा उनका शरूर चाथ देगी निशिवर निस मैं कि महाराज हुआ है कि महाराज कि महाराज निद्रा क्यों भंगर ती महाराज अनर्थ हो गया महाराज क्या हुआ गुरुदेव वसिष्ट पदारे थे महाराज क्या गुरुदेव पदारे थे कहा है वो वो तो चले गए मैंने उनसे कहा कि आप इश्राम कर रहे हैं तो वो मोर्ख ये तुने क्या किया क्या कहा उन्होंने उन्होंने है अभे उंहों ने बाश कि-या पहान उन्होंने उन्होंने आपको शाब दे दिया महराजु ऐसाफ meant क्या शाब येत्टिया अनुनें दर्णले से पूर्म आपके आक्म झाफ कर शरीद याक देंगी इंसक्र03 गुरुदेव, गुरुदेव, वारपाल, राज में दिको मुलाओ, महराज, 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 देखे न, महराज को क्या हो गया? महराज, महराज, देखे न, महराज, दिको क्याहते न, महराज, महराज, दूए, पर लोग सिदार करें कि रिशी वशिष्ट के क्रोध और शाप के कारण राजा निमी का देहांत हो गया दुख तो ये था महादेवी कि राजा निमी बिना संतान के थे उनके उपरांत उनके कुल का अंत निश्चित था उत्तराधिकारी के बिना उनका विशाल राज सुना रह गया पर महादेवी रिशी गौतम ने सब्त रिशियों से सहायता मांगी और उन सब ने मिलकर राजा निमी की मृत देह से संतान प्राप्ति का अभियान आरम कर दिया झाल टूं और जजनननननननननननननन। कर दो कर दो कर दो कर दो कि मतना आरम किया जाए अवश्य रिशिवर मतानी लाई जाए ज्वश्य नान को, की कि मतना कि लाईब भुश्य रिश्य किogenपारे रिबे ही व्यारे हैं अपरोब सोभ चाहतार। झाते बेल तैस्वारी जपे नी बड़ मातंदे टा घाताना झाता है टाम एètement obsंध कर दोबांदे कंप dalion करेंसे हैं. झाल झाल महादेवी राजा निमी के शव से जन्मे उस सुन्दर राजकुमार का नाम रखा गया मिथी क्योंकि वो मन्थन से प्रकट हुआ था उसी ने मिथिला नगरी बसाई और उसके उपरांथ जो भी मिथिला का राजा हुआ उसे विदेह या जनक कहकर पुकारा गया थे वर्तमान मिथिला के जनक अर्थात सीर ध्वज मिथी की 37 वी पीड़ी है अब वही आपके पिता होंगे महादेवी और आप उनकी पुत्री जानकी कहलाएंगी ठीक अमलनेयन मुझे कब जाना होगा अभी विलम है महादेवी और धर्ती पर तो हम दोनों को जाना होगा जिसका एक कारण तो है देवर्शी का शाव और दूसरा कारण है रावन के अत्याचार और मुझे प्रतीक्षा है रावन के बाप की गागर भार जाने की झालाँ हो प्सक टेए देचर एका शाव से विलमे के इनला की अ झाल झाल लंकेश की जय हो आपकी इच्छा नुसार सिवक उपस्ते थे आईए आईए महामंत्री जी आईए मुझे आप ही कि प्रतीक्षा थी जानना चाहता हूं कि क्या ये समाचार सत्य है कि सारे रिशिगर्ण लंका छोड़ कर जा चुके हैं और अब हमारी राज्य सीमाओं में एक भी दिशी नहीं बचा क्या ये सत्य है समाचार सर्वता सत्य है महराज हम प्रसन्न हुए महामंत्री जी अती प्रसन्न इसका अर्थ यह हुआ यह हमारी राज्य सीमाओं में उस छलिये का कोई नाम लेवा नहीं रहा जिसे रिशीद पालनहार नारायन और नजाने क्या क्या कहकर फुकारते हैं इसका अर्थ यह हुआ यब हमारी राज्य सीमाओं में वहां से जनकार डंबर भी समाप्त हो गया जिसे यह कहते हैं अब चुप क्यों है महामंत्री जी इसलिए कि यह समाचार सरवता सत्य नहीं है इसमें संशन नहीं है महाराज कि रिशिगन लंकेश की राज सीमाओं से दूर चले गए हैं किन्तु यग्य चली तवस्था में है इस समय भी हो रहा है रिशी चले गए है किन्तु यग्य अभी भी हो रहा है मुझे ये परस पर विरोधी सुचनाए क्यों दीजारी है महामंत्री जी मुझे बताएं कि कौन है वो जो हमारे राज जमय के कर रहा है आप बार बार चुप क्यों हो जाते हैं मुझे बताएं कि कौन है वो मैं उसके शरीर से रक्त की एक एक बुंद ही चोड़ लूँगा मुझे बताएं कि को है वो मुझे में उसके नाम की घोशना करने का साहस नहीं है महाराज क्यों? क्योंकि उसका आपके साथ रक्त का संबंद है महाराज पहेलिया ना बुझाए महामंत्री जी अब मुझे बताएं कि कौन है वो वह कोई और नहीं महाराज आपके अनुच हैं क्या कहा आपने? मिरा अनुच मिरा विपिषण जिसे मैंने अपना अनुच नहीं सभेव अपना पुत्र समझा नहीं, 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 महामंत्री जी यह नहीं हो सकता मुझे विश्वास नहीं हो रहा विपिशण ऐसा कोई कार नहीं करेगा जो रावण के इच्छा के विरुद्ध हो, वो ऐसा नहीं कर सकता, वो ऐसा नहीं कर सकता, महामंत्री जे। और यही सर्वता सत्य है महाराज। कहा है वो? अपनी यग शाला में। अम भूर भुआश्वाह, तत्स्वितुर्वरेणयम्, भर्गो देवस्य धीमही, धीयो योनः प्रचो दयात्ष्वाह अम नमो भग्वते वासुदेवाई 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 आम नमो भग्वते बासु देवाई आम नमो भग्वते बासु देवाई आम भूर्भुवास्व तत्स वितुर्वरेणियम वर्गो देवत्स धीमही धीयो योनः प्रचो दयात्स्वाः प्रणाम भ्राता श्रीप मैंने आज वो देखा जो कभी सोचा भी नहीं था कि मेरा नुज्ज मेरा विभीशन मेरा विभीशन जो जानता है कि मैं विश्णू से कितनी घ्रणा करता हूं जो जानता है कि मुझे विश्णू का यग्य से कितना बैर है वो विभीशनू विश्णू का यग्य कर रहा हूं वो भी रात के अंधेरे में सबसे छिपकर क्यूंग प्राता श्रीप मैं तो यह सब दिन के उचाले में सब के सामने इसलिए नहीं करता कि कहीं प्रजा ये न समझे कि लंका पती के घर में ही उनके आदेश के अवेलना हो रही है तो ये नहीं हो रही क्या ये सत्य नहीं कि मेरा अनुज प्रिपिता के लक्त का भागिदार मेरा आदेश चुक्रा रहा है मुझे आज क्यात हुआ कि मैं जिस अनुज से पुत्र की भात इसने रगता था उसके मन में मेरे लिए कोई आदर नहीं कोई इसने नहीं नहीं प्रात श्री ऐसा ना कहें आप भली भाती जानते हैं कि मैं आपको पिता समान समझता हूं कि आप जब चाहे मेरे सने की परिक्षा ले सकते हैं जब चाहे क्यों वेबिशन मैं आज अभी और इसक्षण तुम्हारी परिक्षा लोंगा मैं देखूंगा कि तुम्हारे मन में मेरे लिए कितना आदर है कितना स्ने है कहो स्विकार है तुम्हें आज्या दीजे ब्राता श्री तो मुझे वचन दो प्याद से इसक्षण से तम यग्य करना छोड़ दोगे मैं वचन देता हूं ब्रादा श्री किन्तु अग्या हो तो एक बात पूछू पूछो अवश्य पूछो प्रादा श्री जब हम दोनों छोटे छोटे बालक थे तो तो पिता श्री आप से यक्य में जाने के लिए कहते थे और माता श्री आप को जाने से रोक देती थी तो आप स्वय मुझसे कहते थे कि आपके स्थान पर मैं जाओ यक्य में भाग लो और आज आप उस समय के बाद कोछ और थी वी विशन क्योंकि उस समय मुझे ग्यात नहीं था कि विशनु में कितने दोश हैं कि विशनु यक्य में कितने दोश हैं क्योंकि उसमय मैं बालक था कि चोटा था था है कि यंदू अब कर सब कुछ जान चुकः हों मैं क्या जान चुके आप रदा श्री यही कि विशनु कितना कप्टी है कितना धुर्त है कितना दुष्ट है मैं यह इश्वाल वो मेरा और मैं उसका विरोधि हूं यह दितुम सद्धे कह रहे हो कि तुम मेरा आधर करते हो तो फिर आज से तुम्हें उसका विरोध करना होगा विश्ण आज से यक्य बंद करना होगा मैं आपको बचन दे चुका हूँ कि आपकी आज्यां का पालन करूँगा अब मैं यक्ये नहीं करूँगा विभीशन मेरे अनुझ मैं प्रसन हूँ अती प्रसन तुम वास्तों में मुझसे स्ने करते हो मैं आपसे बहुत स्ने करता हूँ प्रादा श्री मेरे शरीर पर तो आप अंकुछ लगा सकते हैं किन्तों मैं अपनी आत्मा का क्या करूँ वो तो विश्णों के रंग में रंग चुकी है रावन था पंडित बड़ा रावन था वित्वान महिमा से वह यग की फिर भी था अंजान विनयव भी शण में भरा रावन में अभिमान भत भी शण केहरते बसे रहे भगवान बसे रहे भगवान बसे रहे भगवान